योग विग्णान विपन नमबर एक भाग पांच योग नो अर्थ अने ब्रामक ख्यालो योग नी महीती ने योग नो अर्थ पन कही सकाई अगत्यना सवालो योग नी जुदी जुदी ब्रामक मानियता विशे सह विश्वार चर्चा करो योग नो अर्थ आपी योग विशे लोकों मा ब्रामक ख्यालनी चर्चा करो योग सुन थी लोकों नी योग विशे गेर समझ टुकनोन मा आप रस्ना आवी सके छे अगत्यानी नोंद ब्रामक ख्यालनो निभन लक्सी सवाल आवे त्यारे योगनी प्रात्मिक मही दी योगनो अर्थ आपी ने ब्रामक ख्यालो लखवा तुकनोन मा फक्त ब्रामक ख्यालना ज विशे नोंद लखवी योग विशे नी प्राथ्मिक माही थी तेने योग नो अर्थपन कई सकाई आधुनीक युग मां वैगनानीक सोद खोर थी आजनो मानवी भावतिक रिते सुखी दिखाई छे कार, सेलफोन, टीवी, एसी, कॉंपीटर वगरे साधनो थी मानवी नी सुख सगवडो मां खुबज वदारो थायो छे एमा कोई संका न थी साथे साथे बडलाईला आ जमानामा खीचो कीच वस्तिती उबराता समाज मां गणी समस्यावा उभी थायी छे जेने लिदे मानवी भयंकर अ सांती मां मुकाई गयो छे परिणामे तेना मननी सांती के जेनू मुल्य करोडो मां पन न करी सकाई ते सांती तेना जिवन मांती जती रही छे योग भारत देशनी खुबज जुनी संपुन्न वैग्नानीक अने सर्वस्तेस आध्यात्मिक विद्या छे भगवान संकर आ विद्याना परम पिता के वामा आवे छे एवु योग ना इत्याज परती जानी सकाई छे योग नो स्वरूप एतलू विशाल छे के तेने कोई एक व्याख्यामा बांधवू मुस्केल छे योग सब्द संस्कृत ना युज धादू परती बनेलो छे जेनो अर्थ जोडान, मिलन, मेडाप के संयोग थाई छे योग इतले आत्मानू पर्मात्मा साथे मिलन, योग ने कर्मोमा कुसलता, चितनी वृत्तियोनो निरोद, अने सत्यानी प्राप्ति माटेनी साधना पद्धति पन केवामा आवे छे योगे, मनुस्यना व्यक्तित्वने संपुर्ण रुकमा संकलित करवानू एक सुव्यवस्चित विग्णान छे आपना अस्चित्व साथे पर्मात्माना परम अस्चित्वनो मेडाप करवो इतले योग प्रकृतिना पंतत्व साथे नो संयोग नेज वियोग मुत्तियु तरीके उडखवामा आवे छे आत्मा मनुस्य जीवन च्वरूपे कर्मा फडना बंधनमा बंधाईने सुक दूप भूगवे छे तेमज साची सुक सांतियाने परम आनननी खोजमा भटक तो रहे छे एक सभाविक प्रस्ण उठे के आपणों आत्मा सयम प्रकासित तेज पुन्ज होवा छता सा माटे अहीं तहीं भटक तो रहे छे येनू कारण एछे के अग्नान अग्नान ताना कारण एज आपणे पोताने सरीर अने मनने मनावीने ब्यसी रहे छे पोतानी वास्त्रविक स्वरूप ठी अजान बनी ने ब्यसी रहे छे पोताना वास्षविक्स्वरूपने केवी रिते जानवूं? तेनो जवाब छे सयम सिस्थ अने साधनामा सतत आचरण ध्वारा सतत साधनाती आपनू सरीर निरोगी तेमज स्तीर थवा लागे छे मन पवित्रने सान थवा लागे छे आत्माना साचा स्वरूपनी ओड़क पामी ने अंतर आत्माना साचा स्वरूपने ओड़क्या पछीज परमात्माने पामी सकाई आत्माने परमात्माना मंगल मिलन नी आ असाधारण अवस्ताने ज योग कहवाई छे बगवान से पतन जलीए चितनी व्रुत्तीनों निरोद करवानों सुचव्यू छे एतले आपणा मनमा जे गमे त्यारे विचार आविया करे एनी पर अंकुश आपणे उंगम होई ये त्यारे पन सपना आउतार है छे जागता हवस सामा गणा विचारों चालिया करता होई छे आवी मानसिक अ सिर्तानु कारण चंचल रुत्ती छे चंचल मननु कारण भुतकाल मा करेला कारियो मन उपर असर करे छे मन एवा विचारों मा फडिया करे छे आवी परिश्रिती एठड जे बाबतों आपने आनन्दायक लागे छे आपने अग्नान्ताने लिधे आपने तेने मनने गमती वस्सुने सूक समझी लईये छे जारे आपने भाईय विशाई ने बाजू उपर राखी ने सयमने जानवानो प्रयत्न कडिये एटले आतमा निरक्षन कडि चित स्थीर तवा लागे छे जारे चित स्थीर थाई त्यारे द्याननी अवस्सा प्राप थाई त्यारे समाधी एटले के आतमानू परमात्मा जोडे मिलन थाई छे योग सू नथी योग विशे लोकोनी खोटी मानियता योग ना ब्रामक ख्यालो प्रस्टावना योग ये विश्वनना अन्मोल खजाना जेवी प्राचिन भरतिय संस्कूती तरप थी मनुस्य जाती ने मलेली सवती संस्कूती अने अमुल्य भेट छे दुखदवाद ए छे के आजे साचा अर्थमा योग सू छे ते गणा लोकोंने ख्यालत नथी योगने लईने लोकों मा गणी ब्रामक मानियताओ छे आजे सामानिय जन समाज मा योग प्रतिय विविद ब्रामक मानियताओ जोवा मले छे जिमानी मुख्य ब्रामक मानियताओ आ छे पहलू योग एक चिकिस्सा पद्धती छे योग एक कोई चिकिस्सा पद्धती नथी कारण के बिमान लोकोंनी सार्वार माटे तेनो उद्भव थयोड न अतो चता योग ना विविद अभ्यास मा शारवार करवानी ताकाट पुन चुपायली छे योग अभ्यास द्ध्वारा व्यक्तीत्वना मनो बढ़पर नियंतरण मिलवी बधिज प्रकार्नी समस्या उपर नियमन्प्राप्त करी सकाय छे योगनी विशिस्ताओने कारणे आपने मात्रा तेने चिकिस्ता पद्धती मानिये ते योगनी व्यापकता अने विशार ताने आपने संकुचित करी नाखिये छे बिजो मुद्धो योग सुन्दर्य वर्धक साधन छे विशेश करीने बेनों मा आजे योगनी लोक प्रियता वद्धवानु मुख्यकारण ए छे के योगा अभ्यास से स्वन्दर्य वदे छे शरीर सुदोल बने छे परन्तू साचा अर्त मा योगना अभ्यास मा सरीरना बहिया सुन्दर्य वद्धर्वा करता व्यक्तित्वना आंतरिक सुन्दर्य वद्धर्वा उपर विशेश भार आप्पामा आवे छे मातर बहर ना दिखाओ साते तिने कोई सबना थी योग मा आसन, प्राणायम, जेवा सारीरिक अभ्यासनों समावेश करवामा आव्योचे एटलोड नहीं, पन साथे साथे मनुस्य व्यक्तित्वना बदाट पासावो जेवा के सरीर, स्वास, मन, बुद्धी अने छेले चेतनाना विकासनों पन अभ्यास करवामा आव्योचे योग एक धर्म छे, गणा लोको एम माने छे के योग एक धर्म छे, तेना अभ्यास माटे कोई चोक्कस प्रकानना क्रिया कांड करवा जरूरी छे, परन्तु अकिकत मा तो योग एक मानव धर्म छे दुनियाना बदा प्राचिन धर्मों मा योग एक महत्वनों इस्सों छे, कोई पन संप्रादाई के धर्मना लोको पोताना जंप्रादाई के धर्म मा संप्रुन सद्धा राखी ने योग नो अभ्यास व्यवस्चित रिते करी सके छे योगा अभ्यास द्वारा व्यक्तिना अंतरिक व्यक्तित वनो विकास ठता ते आत्मक साक्सात कार तरब जाई छे अना माटे कोई विशेज प्रकारना दूख मर्यादा पूर्वग रहो अन्स्रद्धा थी दूर थाईने एक स्वाधिन अवस्षा प्राप्त करवामा मदद बने छे अर्थात योग कोई विशेज धर्म माटे न थी चोथो मुद्धो योग अमुक सिद्धी प्राप्त करवानू साधन छे ये सत्य छे के नियमीत तता योग्य रिते योग अभ्यास द्वारा केटलिक एवी सक्तियों प्राप्त थाई छे जे सामानिय ध्रस्सी माँ चमतकार गणी सकाई परन्तु योग कोई चमतकार न थी परन्तु योग एक सुव्यवसित विग्नान छे योगमा येवु कई न थी जेनी विग्नानिक रिते व्याख्या न करी सका योगनू अंतिम लक्स कोई विशेज सिद्धी प्राप्त करवानू न थी जे मात्र सिद्धी प्राप्त करवा माटे आतूर छे ते क्यारेक योग नो साचो अब्यास नथी करी सकता पांचमों बुद्धो योग गुरुहस्च जीवन माटे नथी योग नू नाम सामबरताज आपना मनमा एक योगी महराज के सनियाशीनू चित्र आवी जाई छे जेवने मस्चक पर जटा लामी डाडी, आत्मा, कमंडर तथा भगवा वस्र धारन करेला होई तथा जंगल मा फरता होई साचा अर्तमा योग साथे आवा बहय देखावने कोई सबन नथी योग तो व्यक्तिना अंतरिक व्यक्तित्वना अखार आत्मक परिवर्तन लावा माँगे छे योग अभ्यास माटे जंगल मा जवू उपरोग वेक्सधारन करवो फरज्यात नथी छट्ठो मुद्दो योग एक कसरत छे योग वी से एवी एक मानियता छे के योग एक प्रकारनी कसरत छे कसरस सारीरिक हलनचलन ध्वारा करवामा आवे छे जयारे योगने कसरतना रूपमा समझे तो योगनी पवित्रता नास पामे छे दाखला दरीके आसन अने प्राणायम जेवा अभ्यास ने सारीरिक रूपमा लई सकाई परन्तु योगना अन्य गणा अभ्यास से जे सारीरिक करता वदारे मानसिक छे दाखला दरीके धारणा ध्यान समाधी वगरे आवी योगने मात्र कस्रतना रूपमा विचारवानू एक ब्रामक ख्याल छें आ प्रकार्नी अने खोटी मानियता आओने कारणे एक लांबा समय सुधी आपने योगना लहपती वंचीत रहा छे आम आनियता बदलवाने जरूर छे थैंक यू